Good morning to all student. I will teach about sinusitis. Today is your topic sinusitis. तो हम आपको Synasitis के बारे में बताएंगे। फर्स्ट ऑप्शन है आपका definition. The sinuses are lined with mucous membrane and inflammation of the mucous membrane of the sinuses is called sinusitis. इसमें क्या होता है, जो हमारा साइनस मेम्ब्रेन होता है, जो हमारी नोज होती है जहाँ से मतलब कि सांस लेते हैं और वहाँ से एयर पास आउट होता है, तो वहाँ की जो नलियाँ होती है वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो जाता है। या और इन्फ्लामेशन की क्या वजह हो सकती है, जैसे जो हमारी वहाँ की नोज की हड्डियाँ होती हैं वो या तो तिरछी होती हैं या तो वहाँ पे स्वेलिंग आ जाती है, तो इसकी वजह से हमारी जो नली होती है उसमें कंजेशन हो जाता है और वहाँ पे हमें सांस लेने में दिक्कत होती है, रुकावट होती है। तो इसके इसी को क्या कहते हैं कि Synasitis, मतलब साइनस मेम्ब्रेन में क्या होता है कि इन्फ्लेमेशन हो जाना ही Synasitis कहलाता है। नेक्स्ट है आपका एटियोलॉजी। ये किसके कारण होता है? बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के कारण होता है। इसमें कौन सी बैक्टीरिया ऐड होती हैं? स्ट्रेप्टोकोकस, हीमो, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया होती है, एक बैक्टीरिया होता है, और हीमोफिलियस इन्फ्लुएंजा, इन बैक्टीरिया के कारण होता है, और फंगी के कारण होता है, वायरस के कारण, वायरस में रिनो वायरस के कारण होता है। अब नेक्स्ट है आपका कॉजेज ऑफ रिनोसाइनसाइटिस। इसमें क्या होता है कि रिनोसाइनसाइटिस जो होता है वो किसके कारण होता है? ये इन्फेक्शन के कारण होता है और चेंज इन टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी, मतलब कि अगर अचानक से टेम्परेचर चेंज हो जाता है, वातावरण चेंज होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम होती है। सिस्टमिक डिजीज, अगर कंटिन्यूअसली कोई बीमारी आपको हो, हो रही है तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। एंट्री ऑफ फॉरेन बॉडी, मतलब कि फॉरेन बॉडी की वजह से भी अगर आपके बॉडी में जो है कि कोई भी बैक्टीरिया वायरस एंट्री कर दिया जाता है तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट है आपका जो है साइन एंड सिम्टम्स। इसमें क्या क्या सिम्टम्स दिखते हैं? पुरुलेंट नजल डिस्चार्ज, इसमें जो होता है कि नजल मतलब कि कंटिन्यूअसली डिस्चार्ज होते हैं, जिसे नाक बहना कहते हैं। और नेक्स्ट है आपका नजल ऑब्स्ट्रक्शन और कॉम्बिनेशन ऑफ फेशियल पेन। साथ में इसके क्या होता है, नजल ऑब्स्ट्रक्शन, जो नाक होती है वो जाम हो जाती है और इसके साथ साथ जो होती है हमारी जो फेस होती है उसमें बहुत ज्यादा पेन होता है। नजल बैक, नजल बैक ब्लॉकेज और स्टफीनेस, मतलब ये क्या होता है कि नजल जो हमारी नाक होती है वो ब्लॉक हो जाती है, सांस लेने में बहुत दिक्कत होती है। इसकी वजह से हमारी मतलब पूरी बॉडी में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा घबराहट होती है, उमस जैसा फील होता है और इसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा पसीना आता है।
डायफोरेसिस जिसे कहते हैं। और हेडेक होता है, बहुत ज़्यादा हेडेक होता है, मतलब पेन होता है सिर में। और डायग्नोस्टिक फाइंडिंग, इसका हम कैसे चेकअप करते हैं, क्या क्या चेकअप करते हैं। सबसे पहले हम हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे पेशेंट का and physical examination, head to foot examination करेंगे, जिससे कि साइनस एक्सरे करेंगे, जो नाक की बोन होती है वहां का एक्सरे करेंगे। क्यों करेंगे? इसलिए करते हैं कि पहले ही हम देखेंगे कि ये नाक जाम की वजह से हुआ है या वहां की जो बोन्स होती हैं वो उनके बढ़ जाने की वजह से, या वहां की बोन्स मतलब तिरछी तो नहीं हुई है। तो हम ये सब प्रॉब्लम को देखने के लिए ये डायग्नोसिस करते हैं। सिटी स्कैन करेंगे और एमआरआई करते हैं। एमआरआई का फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग। ठीक, रिनोस्कोपी करेंगे, जिससे कि फाइब्रोसिस्टिक एग्जामिनेशन ऑफ नोज, वही मतलब वहां पे देखेंगे कोई सिस्ट मतलब गांठ तो नहीं है, तो हम ये सब रिनोस्कोप के द्वारा करेंगे। स्कोप का मतलब एक छोटी सी ट्यूब रहेगी और उसके आगे एक कैमरा लगा रहेगा जिसको हम नोज में इंसर्ट करके वहां के एरिया को चेक करते हैं, और इसी को रिनोस्कोप कहते हैं। अब देखिए मैनेजमेंट, एडमिनिस्टर इबुप्रोफेन और oral decongestant and such as prednisolone और are commonly prescribed to relieve pain and sinuses of nasal mucosa. मतलब हम इसको पेन, पेन को कम करने के लिए इबुप्रोफेन देंगे और ओरली, और क्या करेंगे कि कॉमनली उसको प्रिस्क्राइब करेंगे, मतलब पेन के लिए जो होता है नसल म्यूकस में जहाँ पे पेन है, और उसको हम इंजेक्शन भी लगाएंगे। नेक्स्ट है आपका option, in some patient cocaine may be required for relief pain. Patient को पेन में रिलीफ करने के लिए कोकाइन देंगे। फिर क्या है, administer antibiotic in chronic stage for ten days. अगर टेन डेज मतलब ज्यादा हो गया है तो हम क्या करेंगे कि पेशेंट को एंटीबायोटिक देंगे। अगर टेन डेज से ज्यादा हो वो जो sinusitis है वो क्रोनिक में कन्वर्ट हो जाएगा। ये कितने टाइप के होते हैं, एक्यूट और सब एक्यूट एंड क्रॉनिक, ये थ्री स्टेज इसके होते हैं। और ये अगर क्रोनिक में कन्वर्ट हो गया है तो हम एंटीबायोटिक देना स्टार्ट कर देंगे। It patient does not improve after five days of amoxicillin, change of antibiotic may be necessary which include. मतलब अगर फाइव डेज में जो है पेशेंट नहीं रिकवर हो रहा है तो हम एंटीबायोटिक क्या होता है कि चेंज कर देंगे और वो एंटीबायोटिक हम एमोक्सिसिलिन मतलब चला देंगे। ठीक है, फिर क्या है, मतलब इसका यही है कि administer antibiotic in chronic stage for ten days. अगर हाँ, जो है कि क्रॉनिक स्टेज में कन्वर्ट हो गया है sinusitis तो हम इसे क्या करेंगे कि हम पेशेंट को इम्प्रूव करने के लिए एंटीबायोटिक देंगे। नॉर्मली एंटीबायोटिक देंगे। अगर वो फाइव डेज़ में कवर नहीं हो पा रहा है पेशेंट तो हम एमॉक्सिसिलिन एंटीबायोटिक देना स्टार्ट कर देंगे। फिर क्या सर्जिकल मैनेजमेंट अगर इन सब के बावजूद भी जब नहीं सही हो रहा तो बाद में हमें डिसाइड करना पड़ेगा सर्जरी के लिए। तो हम सर्जिकल मैनेजमेंट में देखिए फंक्शनल एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी। सबसे पहले हम एंडोस्कोपी के थ्रू साइनस सर्जरी करना करने के लिए सोचेंगे। जैसे here sinuses endoscopy enter sinuses and remove diseased mucosa and open ostia. Ostia मतलब हम क्या करेंगे कि इंडोस्कोप के द्वारा मतलब कैमरे के थ्रू वहाँ पे हम जो है इंसर्ट करेंगे कैमरा और वहाँ पे हम वहाँ पे जो भी जैसे सिस्ट वगैरह है तो उसे हम रिमूव करके निकाल देंगे। और और इसमें है it is used for chronic sinusitis and remove of polyps. मतलब अगर ये क्रॉनिक स्टेज में है तभी हम ये डिसीज़न लेंगे। बहुत क्रिटिकल कंडीशन रहेगा तभी हम ये डिसीज़न लेंगे, वरना हम इसको मेडिसिन के ही थ्रू ट्रीट करेंगे। फिर क्या है, और हम इसमें जब अगर क्रॉनिक स्टेज में है sinusitis तो हम क्या करेंगे, पॉलिप्स जो वहाँ पे गांठ है उसको हम रिमूव करेंगे। कोल्ड वेल मतलब रेडियल एंट्रम परफॉर्मेशन, मतलब इसमें क्या करेंगे, clearing cut off maxillary maxillary sinus through incision under upper lip. मतलब जो हमारा मैक्सिला होता है, मैक्सिला मतलब जो हमारा नाक के नीचे का भाग होता है और लिप के ऊपर का, ये बीच का जो पार्ट होता है उसको हम क्या करेंगे, वहाँ से कट इंसिजन करेंगे, मतलब कट करेंगे और उसके क्या करेंगे, अपर लिप जो हमारी ऊपर की होंठ होती है उसी के थ्रू हम ले जाएँगे साइनस में और वहाँ पे हम उसको हम क्लियर करते हैं। मतलब मैक्सिला के साइड हम कट करके और अपर लिप के थ्रू हम साइनस पे ले जाएँगे और वहाँ के एरिया में तब जाके हम ऑपरेट करते हैं। अब देखिए इथनोमाइडोटमी, इसमें क्या होता है, sinusectomy to remove frontal sinus. अब हमें आ, क्या होता है कि अगर बहुत ज़्यादा क्रिटिकल के, केस है ये तो हम क्या करते हैं, पूरी तरीके से साइनस को हम जो फ्रंट का साइनस होता है उसको हम रिमूव कर देते हैं, पूरी तरीके से रिमूव कर देते हैं। अब देखिए प्री ऑपरेटिव टीचिंग, ऑपरेशन होने के पहले हम पेशेंट को क्या बताते हैं? Have nothing to eat or drink for six to eight hour pre operating. मतलब हम पेशेंट को पहले समझा देंगे कि आपको, मतलब पहले हम उसको डेट देते हैं और टाइमिंग देते हैं, तो हम उसको ये समझा देंगे कि आपको छः से आठ घंटे पहले कुछ भी नहीं खाना पीना है जब तक कि आपका ऑपरेशन नहीं हो, आपको खाली पेट रहना है। फिर क्या, receive a sedative before surgery, और उसको हम क्या करेंगे कि सर्जरी के लिए रिसीव करेंगे। फिर क्या, feel pressure not pain during surgery, और हम पेशेंट को मतलब ये समझा देंगे कि आपको कोई पेन नहीं फील होगा, आपका सर्जरी आराम से हो जाएगा। Have a nasal pack for twenty four to forty eight hours, और हम सर्जरी के बाद क्या कर, करेंगे कि आपका जो नाक है उसको हम बढ़िया से पैक कर देंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखिए post operatively may feel like और she has a head cold, और हम क्या करेंगे ऑपरेशन के बाद जो होता है उसको आइस के थ्रू उसका हेड वगैरह उसको हम सिकाई करते हैं। फिर क्या है, have black eyes and swelling around the nose and eyes for one to two week post operative. मतलब ऑपरेशन के बाद आपका एक से दो हफ्ते आपकी जो आंखें हैं और नोज हैं ये चारों तरफ से स्वेलिंग रहेंगी और आपके आंखों के साइड साइड पूरा ब्लैकनेस रहेगा। इससे आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। Have prescription for pain medication as needed, और आवश्यकता के अनुसार मतलब आपको जरूरत पड़ने पर आपको पेन किलर भी दिया जाएगा। इतना हम बात पेशेंट को समझा देते हैं। एक्चुअली क्या है, कुछ पेशेंट जो होता है ऑपरेशन में, ऑपरेशन थिएटर में कभी नहीं गए होते और उन्हें ऐसा कोई नॉलेज नहीं होता, तो वो पहले से घबराने लगते हैं। तो घबराहट की वजह से उनकी जो हो सकता है ब्लड प्रेशर हाई या लो हो सकता है, तो इसमें हमें क्या होती है कि ऑपरेशन करने में प्रॉब्लम होती है। तो इन सब बातों का हमें पहले ध्यान देना चाहिए। साइकोलॉजिकली सपोर्ट उनको जरूर देना चाहिए ऑपरेशन थिएटर में ले जाने से पहले। अब देखिए पोस्ट ऑपरेटिव केयर, मतलब ऑपरेशन होने के बाद क्या करते हैं, after general anaesthesia position patient well into the side to prevent swelling of aspiration of blood drainage. मतलब हम क्या करेंगे कि जनरल एनेस्थेसिया देते हैं जहाँ पे जो भी ऑपरेशन होना है, हम पहले अगर लॉन्ग टाइम तक ऑपरेशन चलता है तो हम उसको जनरल एनेस्थेसिया देते हैं, या शॉर्ट टाइम तक चलता है तो उसको हम लोकल एनेस्थेसिया देते हैं। तो हम ये एनेस्थेसिया देने के बाद क्या करेंगे जहाँ पे एनेस्थीसिया दिया जाता है वहाँ पे स्वेलिंग रहती है तो वहाँ और वहाँ पे ब्लड ड्रेनेज तो नहीं हो रहा है, इन सब बातों का बढ़िया से ध्यान देना है। Administer cool must wear face tent और कॉलर और प्रोवाइडर ह्यूमिडिफायर। उसको हम क्या करेंगे कि पेशेंट को हम क्या करेंगे कि आइस पैक के थ्रू उसको हम सिकाई करेंगे पूरे फेस का, हेड का, जो भी अगर स्वेलिंग वगैरह है तो वो ठीक हो सके। नेक्स्ट है when the patient is awake remind him और her to expectorate secretion not swallow them. मतलब हम ये सब ध्यान देते रहेंगे कि पेशेंट को कहीं पे स्वेलिंग नहीं है, ब्लड नहीं है आ रहा है, तो ये सब बातों को हमें एकदम से माइंड के थ्रू ध्यान देना है। ठीक, encourage mind mid Fowler position when fully awake to promoted drainage and decrease oedema. हम ये देखेंगे कि पोजीशन मतलब उसका फाउलर पोजीशन देंगे पेशेंट को और उसको जो है कि प्रॉपर हम ये देखेंगे कि उसका ब्लीडिंग तो नहीं ड्रेनेज हो रहा है और जो स्वेलिंग है वो कम हो रहा है या नहीं, इन सब बातों का हम ध्यान देंगे। फिर क्या है, change nasal pack when it is solid. मतलब हम इसको क्या करेंगे कि नजल पैक को हम चेंज प्रॉपर करते रहेंगे। प्रॉपर का मतलब यही एक, एक दिन बाद हम उसको एक दिन गैप करके नजल पैक को हम चेंज करते रहेंगे। Encourage lateral, lateral fluid intake. Patient may be very thirsty because of dry mouth from mouth breathing. मतलब क्या होता है, पेशेंट तो नाक से सांस ले नहीं पाता, मुँह से ही सांस लेता है, इसलिए उसको हम बार बार उसका जो माउथ है वो ड्राई हो रहा है उसको हम पानी से जो है तो गीला करते रहेंगे और उसको हम पानी भी हल्का गुनगुना पानी दे सकते हैं। nursing management, अब देखिए नर्स क्या मैनेज करती है। Teach patient to avoid burning nose for at least 48 hours after packing is removed to prevent bleeding. Patient का नर्स जो होती है वो पेशेंट को ऑपरेशन के 48 आवर्स के बाद जो पैकिंग है पहले वो ध्यान देगी वहाँ से ब्लड निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है। अगर नहीं निकल रहा है तो उसको 48 आवर के बाद जो पैकिंग है उसको रिमूव कर देगी। नेक्स्ट है avoid sneezing, if the patient must sneeze he should keep mouth open. Patient को हम ये समझा देंगे कि अगर उसे स्नीजिंग मतलब छींक आ रही है तो उसे वो अवॉइड करे और माउथ को ओपन कर ले।
फिर क्या है, teach patient to avoid lifting heavy object. और पेशेंट को ये भी समझा देंगे कि आपको हैवी कोई भी सामान नहीं उठाना है, उस चीज को आप अवॉइड करिए। फिर क्या है, take prophylactic antibiotic as prescribed, do not stop until all medication is taken. सारे मेडिसिन के साथ आपको एंटीबायोटिक जरूर से जरूर लेना है, क्योंकि ये इन्फेक्शन के कारण ये बीमारी होती है, तो हमें ये जरूर बताना है कि ये आपको बैक्टीरिया के कारण, ये वायरस के कारण बीमारी है, तो आपको ये एंटीबायोटिक नहीं छोड़ना है और ये सारे दवाइयों के साथ आपको कंटिन्यूअसली रखना है। Thank you.